Hello friends, welcome to Vidyakulam online classes. देखिए, आज का ये जो भाग है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब कभी मैं अगला कोई भाग लेकर के आता हूँ तो हर भाग में कुछ ना कुछ नया होता है। आप प्लेलिस्ट में जाइएगा तो जितने भी आप भाग को देखेंगे उसमें कुछ आपको नई बात सीखने को मिलेगी। तो इसमें क्या खास नया है, ये क्या इंपॉर्टेंट है, आप इसको पहले वीडियो को पॉज करिए और खुद से इसको ट्राई करके देखिए। 99% स्टूडेंट इस क्वेश्चन को गलत करेंगे, गलत इसका आंसर देंगे। आप वीडियो पॉज करिए और इसको एक बार खुद से ट्राई करके बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इस भाग को हम लोग कैसे करेंगे। नौ का भाग देना है पाँच में। बार बार मैं इसी चीज़ को बताता हूँ कि या तो बराबर की संख्या में भाग होगा और या तो इससे बड़ी की संख्या में भाग होगा, क्योंकि आप लोगों को पता है कि पहाड़ा क्या होता है, नौ एक कम होता है नौ, नौ दूनी होता है अठारह। संख्या में भाग होगा नौ का, वो छोटी संख्या में तो होगा नहीं, या तो नौ होना चाहिए या नौ से बड़ा होना चाहिए। तब हमने क्या बताया, अगर भाग नहीं जाता तो क्या करते हैं, भाग न खाई बिंदी यानी दशमलव लगाते हैं। यहाँ भागफल में क्या लगा देते हैं, दशमलव। अब जब दशमलव लगा दिया तो आप स्वतंत्र हैं, आप कितने भी जीरो यहाँ अपनी आवश्यकता के अनुसार बढ़ा सकते हैं, जितनी इच्छा हो आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग भाग कैसे देते थे, भाग हम लोग इधर से इधर की ओर चलते हुए देंगे। तो देखिए पाँच में तो जाएगा नहीं, तो हमने क्या कहा था, एक अंक आगे बढ़ाइए। अब नौ का पहाड़ा पढ़िए कि पचास से ज़्यादा ना जाए। नौ एक कम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ त्रिका सत्ताईस, नौ चौको छत्तीस, नौ पन्ना पैंतालीस, नौ छः का चौवन, चौवन ज़्यादा हो गया, पचास से ज़्यादा हो गया ना चौवन। तो कितनी बार पहाड़ा गया आपका, पहाड़ा गया पाँच बार। कितनी बार गया पहाड़ा, पाँच बार। तो नौ पन्ना कितना आया, पैंतालीस। तो जितनी बार पहाड़ा जाता है, कितनी बार गया है, पाँच बार। तो ये भागफल में लिखते हैं, पाँच बार गया और आया कितना, पैंतालीस, तो हमने पैंतालीस लिख लिया। अब इसको घटाया, तो जब हम लोग घटाएंगे तो देखिए घटाना मैंने बता रखा है, दस में पाँच जाएगा कितना बचेगा, पाँच बचेगा, और यहाँ चार बचेगा तो चार में चार जाएगा कुछ नहीं बचेगा। फिर ये अगला जीरो हम लोग उतारेंगे, अगला जीरो उतार लिया। अब नौ का पहाड़ा पढ़िए, पचास से ज़्यादा ना जाए। फिर आपने कहा सर नौ पन्ना पैंतालीस होता है, क्योंकि छः बार में तो ज़्यादा हो जाता है, तो कितनी बार गया, पाँच बार। जितनी बार जाता है उसे भागफल में लिखते हैं, लिख दिया और कितना आ गया, पैंतालीस आ गया। फिर यहाँ पर जब घटाएंगे तो दस में पाँच जाएगा, पाँच बचेगा, चार में चार जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। फिर हम लोग जीरो बार उतार लेंगे और फिर ये यही आ जाएगा, कितनी बार जाएगा, पाँच बार, और ये क्या हो जाएगा, पैंतालीस। और ये देखिए यही आता चला जाएगा, आप कितने भी जीरो आगे बढ़ा सकते थे और ये बार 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 यही आता चला जाएगा। तो अब बताइए इसका आंसर क्या आप लोगों ने लगाया, तो 99% लोग इसका आंसर गलत लगाएंगे। तो मेन बात अब यहाँ पर ये है कि आप इसका आंसर क्या लिखेंगे। तो देखिए मैंने आपसे ये बिल्कुल नहीं कहा है कि दशमलव के दो स्थानों तक या तीन स्थानों तक शुद्ध मान निकालिए, ऐसी बात मैंने नहीं कही। मैंने सिंपल सा आपको नौ से पाँच में भाग लगाने को बोला था। तो इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे इस चीज़ को आप समझ लीजिए। देखिए इसका आंसर में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसका आंसर लिखना है कि इसका आंसर कैसे लिखेंगे।
देखिए यहाँ पर दशमलव आया, ठीक है, इसके बाद ये पाँच आया और ये फिर पाँच बार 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 वही रिपीट होने लगा, आगे भी पाँच आएगा फिर पाँच आएगा, तो यही रिपीट होने लगा ना। तो ये पाँच लिखिए और ये बार बार रिपीट होता है तो इसके ऊपर एक ऐसे डंडी लगा दीजिए और इसे बोलते हैं बार। इस बार का मतलब होता है जिसके ऊपर भी ये डंडी लग जाएगी तो उसका मतलब होता है कि ये संख्या, ये अंक कई बार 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 रिपीट है। जैसे अगर मैं आपसे बोल दूं कि छः के ऊपर अगर मैंने बार लगा दिया तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये छः बार बार दोहराया जाएगा, ठीक है ना, ये कहीं पर ख़त्म नहीं होगा। तो ऐसे ही यहाँ पर अगर पाँच के ऊपर हमने बार लगा दिया तो ये दिखाएगा कि ये पाँच बार बार आता चला जाएगा, ये कहीं पर ख़त्म नहीं होगा। तो और अच्छा लगने के लिए मैंने बताया था, थोड़ा सा अच्छा लगने के लिए इसके पहले जीरो लगा देते हैं तो जीरो दशमलव पाँच बार इसका आंसर ऐसे लिखा जाएगा। दशमलव के पहले जीवर जीरो आप लगाइए या ना लगाइए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए लगा दिया जाता है। बात समझ पाए? तो उम्मीद करता हूँ आप ये चीज़ समझ पाए होंगे कि ये भाग यहाँ पर कभी कंप्लीट नहीं होता। अगर कोई यहाँ पर रोक रहा है तो वो गलत है, वो तरीका ही गलत है। आपको इसके ऊपर बार लगाना पड़ेगा तो ये चीज़ ये दिखाएगा कि हाँ भाई ये संख्या जो होगी, ये अंक होगा, ये बार बार रिपीट होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हम लोग इस फॉर्म में लिखेंगे। I hope आप समझ पाए होंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नए कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.